जरूर जीतने का था डिसपॉइंट हुआ थोड़ा बट गेम है एक को ही जीतना था बट जिससे आप से रिस्पॉंस मिल रहा है मेरे को बोल रहे हैं लोग कि आप हमारे जीते हो आप हमारे विनर हो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए बीग बॉस खतम होने के बाद अभी लगभग चार पास दिन हो गया है लेकिन अभी भी दीरे दीरे आ रहा है के सिद्धा शुकला को कैसे जीताया गया है और आसिम रियास को कैसे हराया गया है जी हाँ सिद्धा शुकला के पीछे कौन कौन लोग खरे थे क्या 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 आसिम को हराने के लिए क्या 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 अभी आपको भी पता चलेगा इसके लिए आपको जुरे रहे ना होगा रहसे लाइब में तकि मैं आज आपको सब कुछ बता सको कलर्स की एक्स एम्प्लॉई असल में वो अपने आपको कलर्स की एक्स एम्प्लॉई बदा रही है नाम है फरीहा और वो एक के बाद एक पोल खुल रहे है सिधा शुकला की या फिर कलर्स की एंडर मोल शाइन टीम की अभी क्या हो रहा है उनका कहना है कि ये बीग बॉस 13 और बीग बॉस 13 के जो creative programming head है वो है मनिशा शर्मा और वे सिध की यानि सिधा शुकला की ex girlfriend रही है तो इसलिए सिधा शुकला को भी ला गया है और उसे support भी क्या जा रहा है इसके बाद और भी कारण आ रहा है वो और भी बता रही है कि सिधा शुकला को शो के बीच घर से बाह जाना था तब उनके साथ various type का meeting हुआ था और यह meeting programming heads और उनके PR के साथ हुआ था उनको अपना mobile भी दिया गया सिधा जिन जिन के साथ contact करना चाहा उसने contact किया और Colors TV वालों ने promise किया सिधा शुकला को कि हमारे लिए तुम खेलो तुम जितना चाहे जो करना चाहो वो करो ज वापर फरिया ने tweet की कि सिधा शुकला एक ऐसे इंसाने जो कि violence करते हैं जो कि सबके साथ मीज वीप करता है वोमेन के respect नहीं करते हैं उसे जिताए यह बहुत अच्छी बात है और टेक क्या मनिशा शर्मा को उसके बाद Colors ने अपने official Instagram पे जब कहा कि फरिया Colors में कभी भी employee नहीं रह चुकी है अलाकि सजबात तो Colors जाने और फरिया ही जाने और उसके दुरन बादी फरिया ने Colors की उस Instagram पोस्ट के screenshot लेते हुए Twitter में शेयर किया और वो कहीं कि आप यह मना कर सकते हैं कि vote के साथ मेनुपलेट नहीं किया गया है सिधा शुकला को phone दिया गया था ज से कोई tweet नहीं आ रही है और महिशा शर्मा ये भी बता रहे है कि आसिम को intentionally नहीं जितवाए गया है क्योंकि आसिम काश्मीरी मुस्लिम है तो इसलिए क्रश्वाले नहीं चाहती थे कि कोई कश्मीरी मुस्लिम जीते तो इसके बाद हम और आप क्या कर सकते हैं चलो यह खतम ह हो गया अभी किस्दा भी खतम करते हैं चले हमें भी तो मूब आउन करना होगा हम भी मूब आउन करेंगे तो दोस्तों आपको क्या लगता है यह सब जो बात है वो कि सच में हुआ था या फिर यह सब अगवाय है निचे कॉमेंट सेक्शन में जरू लिखेगा दोस्तों मिठे मिठे कॉमेंट का